हाय, नमस्ते, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पे। Welcome to my channel SSR kitchen. तो आज हम बनाएंगे चाय। सबसे पहले बनाऊंगी मैं ट्रेडिशनल चाय और दूसरी चाय जो होगी वो शक्कर की जगह हम गुड़ का यूज़ करेंगे। तो I hope you all like it. तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को बहुत सारा सपोर्ट करें और आइए बनाते हैं हम सब चाय।
How to make traditional Indian chai. चाय बनाने के लिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहले हम 1 कप दूध लेंगे। जो ये दूध है ये बॉइल्ड है। मैंने इस कप से मेजरमेंट किया है, लेकिन बस आपको शो करने के लिए मैं ग्लास में दिखा रही हूँ। इसके अलावा हम आधा कप पानी लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हो। 2 इलायची लेंगे, 1 इंच अदरक लेंगे जिसको मैंने बहुत अच्छे से पील करके धो लिया है, चाय पत्ती लेंगे और चीनी लेंगे। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। इस पैन में हम दूध डाल देंगे, जो हमने 1 कप दूध लिया था उसको डाल देंगे। उसके अलावा जो पानी था आधा कप वो भी हम इसमें डाल देंगे। और इस पैन को साइड में करके हमारे पास जो इलायची है उसको हम इस कूटनी में अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो जैसा आप देख रहे हैं मैं इसको क्रश कर रही हूँ, आप भी ऐसे ही करते होगे अपने घर पे। तो इस तरह से हम इसको क्रश कर लेंगे और इसको मैं अब साइड में एक बाउल में निकाल के रख दूँगी। मैंने इसे बाउल में निकाल दिया है और अब हम इसे साइड कर देंगे। अब इसके बाद हम इसी कूटनी में अदरक डाल के उसको भी बहुत अच्छे से क्रश कर लेंगे। क्रश्ड अदरक डालने से हमारा जो चाय का फ्लेवर होता है वो बहुत अच्छा आता है। तो I suggest कि आप अदरक को बहुत अच्छे से क्रश कर लें, फिर उसको चाय में डालें, लाइक this. तो अब हमने इसे अच्छे से क्रश कर लिया है। तो अब मैं इसे एक बाउल में निकाल दूंगी, जैसे मैंने इलायची को निकाला था। तो हम सेम उसी तरीके से इस अदरक को भी हम निकाल के साइड कर लेंगे, जिससे हमें थोड़ा आसानी हो जाएगी चाय बनाने में। तो आप देख रहे हैं कि हमने इसे निकाल लिया है। तो आइए चलते हैं अब चाय बनाने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे। फ्लेम ऑन करके मैं पैन को चढ़ा दूंगी, जिसमें मैंने दूध और पानी डाला था, जैसा आप देख रहे हैं। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे इस दूध को चढ़ा दिया है और अब हम इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। ये बॉईल हो रहा है, जैसा आप देख रहे हो साइड में छोटे-छोटे बबल्स आ रहे हैं, तो ये गर्म हो रहा है। अभी ये हल्का गर्म है। तो जैसे ये हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें हम इलायची डाल देंगे जो हमने क्रश किया हुआ था।
इलायची डालने के बाद अब हम इसमें साथ ही साथ चीनी भी डाल देंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल सकते हैं। मैं इसमें दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ और थोड़ा सा और डालूँगी क्योंकि मुझे चीनी ज़्यादा पसंद है, थोड़ी मीठी चाय मैं ज़्यादा पीती हूँ। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे चाय पत्ती। मैं इसमें छोटा चम्मच चाय पत्ती डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से चाय पत्ती डाल सकते हैं। मैं जो चाय पत्ती यूज़ करती हूँ ये बहुत तेज़ है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा ही डालूँगी। आप चाहो तो आप जो आप अपने घर पे यूज़ करते हो उसको यूज़ कर सकते हो आप। तो हमने सारी चीज़ें डाल दी, अभी बस हमने अदरक नहीं डाला है, तो वो हम तब डालेंगे जब चाय हमारी उबलने लगेगी। अदरक को कभी भी ठंडे दूध में नहीं डालना चाहिए, जब तक दूध अच्छे से बॉईल ना हो जाए तो अदरक ना डालें। तो जैसा आप देख रहे हो कि हमारा जो चाय है वो बॉईल हो रहा है। तो अब हम इसमें अदरक डाल देंगे जो हमने क्रश किया हुआ था। तो मैं सारा ही अदरक डाल दूँगी। तो मैंने डाल दिया अदरक को और अब इसको थोड़ा अच्छे से
बॉईल होने देंगे, जैसा आप देख रहे हो। चाय जब तक अच्छे से बॉईल नहीं ही होती है उसका टेस्ट नहीं आता, तो हम इसको थोड़ी देर बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो पाँच मिनट और हम इसे बॉईल करेंगे, जैसा आप देख रहे हो। तो हमारी चाय जो है वो बॉईल हो रही है और इसका कलर भी आ गया है। आप ज़्यादा चाय पत्ती यूज़ ना किया करें, क्योंकि क्या होता है कि ज़्यादा चाय पत्ती यूज़ करने से चाय हमारी एकदम डार्क हो जाती है। तो पहले आप थोड़ा कम चाय पत्ती डालिए, उसके बाद अगर आपको लगे कि कलर नहीं आ रहा है तो फिर उसमें चाय पत्ती और ऐड करें। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी तो सबसे पहले आप थोड़ा कम चाय पत्ती डालें। तो जैसा आप देख रहे हैं कि चाय हमारी उबल रही है, तो हमारी जो चाय है वो ऑलमोस्ट हो गई है, ये उबल गई है। और जैसा आप देख रहे हैं कि जितनी हमारी चाय थी पहले, जो उसका एक्चुअल क्वांटिटी था, उससे अब ये चाय हमारी काफ़ी कम हो गई है उबल के। जैसा आप देख रहे हो ये उबल गई है और मैं आपको शो करती हूँ इसकी क्वांटिटी पहले से कितनी कम हो गई है। तो आप देख पा रहे होगे कि इसकी क्वांटिटी कम हो गई है। इसका मतलब है कि चाय हमारी काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गई है और ये प्रिपेयर हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बार इसको तेज़ आंच पे उबलने देंगे और उसके बाद मैं इसका गैस ऑफ़ कर दूँगी। तो हम गैस ऑफ़ कर देंगे और हमारी चाय बन गई है। तो अब हम चलते हैं चाय को सर्व करने के प्रोसेस पे। तो उस चाय को सर्व करने के लिए मैंने एक कप लिया है, जैसा आप देख पा रहे हो मैंने एक सर्विंग कप लिया है।
तो अब हम इस कप में इस चाय को स्टेन कर लेंगे एक स्टेनर की हेल्प से। तो ये सारे प्रोसेस तो आप सभी को पता होगा, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि अब इस चाय को स्टेन कर लेंगे और अब आप अपने चाय को एंजॉय कर सकते हो। How to make गुड़ वाली चाय। गुड़ वाली चाय के इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहले हम लेंगे 1 कप पानी, जैसा आप देख रहे हैं। उसके अलावा आधा कप हम बॉइल्ड मिल्क लेंगे जो बहुत गर्म है, हम ठंडा यूज़ नहीं करेंगे। उसके अलावा चाय पत्ती, 2 चम्मच गुड़ और 1 इंच अदरक क्रश्ड। तो सबसे पहले हम चलते हैं गैस को ऑन करने की तरफ। गैस ऑन कर दिया और मैं अब इस पर पैन चढ़ा दूँगी। पैन चढ़ाने के बाद हम इसमें 1 कप पानी डाल देंगे, जैसा आप देख रहे हो। पानी डाल के हम इस पानी को बॉयल होने के लिए रख देंगे। जब पानी बॉयल हो जाएगा तब हम इसमें बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो मैंने गैस पे पानी चढ़ा दिया है और अब मैं थोड़ा सा फ्लेम हाई कर दूंगी जिससे पानी थोड़ा जल्दी बॉयल हो जाए। तो आप देख रहे हो कि पानी जो है हमारा बॉयल होने लगा है, आप देख पा रहे होगे। तो अब हम इस पे चाय पत्ती डालेंगे। पहले मैं थोड़ा सा ही चाय पत्ती डालूंगी, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी कि पहले पानी में आप थोड़ा कम चाय पत्ती डालें, उसके बाद आप डालें बाकी। फिर अब हम डालेंगे इसमें अदरक जो हमने क्रश किया हुआ था। उसके साथ ही साथ अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। तो मैं 2 बड़े चम्मच गुड़ डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग गुड़ डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा ज़्यादा गुड़ इसलिए डाला है क्योंकि गुड़ का जो टेस्ट है वो कम मीठा आता है, इसलिए हमें थोड़ा सा ज़्यादा गुड़ डालना चाहिए। तो अब इसको प्रॉपरली हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो जैसा आप देख रहे हो कि चाय हमारी उबल गई है और ये प्रॉपरली अच्छे से मिक्स हो गया है। हमने जितनी सारी चीज़ें इसमें डाली थी वो सारा मिक्स हो गया है, गुड़ भी अच्छे से मिक्स हो गया और चाय हमारा उबल गया है, आप देख रहे हो। तब हम इसमें गर्म दूध डालेंगे बॉईल किया हुआ। कभी भी गुड़ वाली चाय में ठंडा दूध ना डालें, अगर आप ठंडा दूध डालेंगे तो वो फटने का चांस रहता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप गुड़ वाली चाय बनाएं तो उसमें खौलता हुआ गर्म दूध ही डालें, बॉयल जो दूध होता है वो डालें। तो मैंने हाई फ्लेम पे एक उबाल आने तक इसको रख दिया है। जैसे ही एक उबाल आएगा इस चाय में तो हम जो गैस है उसको बंद कर देंगे। एक उबाल से ज़्यादा इसको ना उबाले वरना चाय फटने का डर रहता है। तो आइए हम चलते हैं चाय को स्टेन करने के प्रोसेस पे। तो अब हम एक स्टेनर लेंगे और चाय को स्टेन कर लेंगे और स्टेन करने के बाद आप अपनी चाय को एंजॉय कर सकते हैं।
So I hope you like my video. Please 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 like, share and subscribe my channel. Thank you.